अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए चॉकलेट ब्राउनी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही क्विकली तैयार होती है, इसीलिए इसका नाम मैंने quick brownie रखा है। इसको तैयार होने में जस्ट 12 मिनट्स लगते हैं और इसको बनाना बहुत ही आसान है। करना आपने ये है कि वीडियो को एंड तक देखना है और तमाम तमाम स्टेप्स को फॉलो करना है। तो चले हम जल्दी से रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैंने एक प्यारा सा बोल ले लिया और इस बोल के ऊपर एक स्ट्रेनर रख दिया। अब इसमें मैंने डाला है ये मैदा वन कप और ये हाफ कप, यानी one and half cup of मैदा मैंने डाल दिया है इसके अंदर। और साथ ही इसमें half cup cocoa powder add कर दिया। अच्छा, cocoa powder के साथ इसमें जाएगा half teaspoon of baking powder and half teaspoon of baking soda. ये दोनों चीज़ें भी डाल दी और अब इन तमाम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मुझे सिफ्ट कर लेना है, छान लेना है। सिफ्ट करने से तमाम चीज़ें एक तो एक दूसरे में मिक्स हो जाएंगी और सेकेंडली ये कि ये ब्राउनी या केक को जब छान के बनाया जाता है तो ये इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। चले जी, इसको विस्क के साथ मिक्स किया और एक साइड पे रख दिया। नेक्स्ट स्टेप पे मैंने एक और प्यारा सा बोल ले लिया और अब इसमें मैंने ये चीनी डाली है टू कप्स। आपने पाउडर चीनी लेनी है और ये हाफ कप ऑफ ऑयल है, इसको ऐड कर दिया। थ्री एग्स, तीन अंडे, इनको भी डाल दिया और इसके साथ साथ इसमें जाएगा quarter teaspoon of vanilla essence, half cup of milk, room temperature पे है, ना बहुत ठंडा ना बहुत गर्म। और ये है वार्म वाटर, नीम गर्म पानी, इसके फोर टेबल स्पून जाएंगे एंड ये फोर, ठीक है। चलें अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये एक से दो मिनट इसको मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी कि चीनी मिक्स हो जाए। बहुत ज़्यादा इसको मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। चलें ये हो गया। अब नेक्स्ट मैंने जो ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स का एक मिक्सचर तैयार किया हुआ है, इस सारे मिक्सचर को मुझे इस लिक्विड में शामिल करना है। मैं इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालती जाऊंगी और विस्क के साथ हिलाती जाऊंगी और इसको मैं तब तक हिलाऊंगी जब तक ये सारे ये जो पाउडर्ड चीज़ें हैं ये इस लिक्विड के अंदर डिसअपियर ना हो जाएं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तो मैं इसको हिलाना बंद कर दूंगी। इसको भी बहुत ज़्यादा मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है।
नेक्स्ट स्टेप में मैंने एक microwave सेफ डिश ले ली और इसको हल्का सा ग्रीस कर लिया। ये इसकी दीवारें भी ग्रीस कर ली। बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं करना है आपने, बस हल्का हल्का सा इसको ग्रीस करना है। और ये जो बैटर हमने तैयार किया है इसको मैंने इस डिश में डाल दिया। बोल को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। और अब बारी आ गई इस डिश को microwave के अंदर रखने की। अब मैं इसको microwave में रख दूंगी और microwave का टाइमर मुझे सेट करना है ट्वेल्व मिनट्स पे। बारह मिनट में ये ब्राउनी तैयार हो जाएगी। Microwave को चला दिया और ये ब्राउनी कुक होनी शुरू हो गई है। Four, three, two and one. चलें जी, अब मैं microwave को खोलती हूँ और ये देखिए ब्राउनी तैयार है। मैं आपको इसको टेबल पे रख के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मज़ेदार सी यमी सी ब्राउनी तैयार है। अब इसका थोड़ा मेकअप करते हैं और इसको प्यारा बना लेते हैं। इसके लिए आ, मुझे चाहिए होगा Chocolate Syrup, और वो कैसे बनेगा वो मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने five tablespoon of cocoa powder ले लिया है और ये five tablespoon of sugar है। साथ ही साथ इसमें one tablespoon of cornflour. सब चीज़ों को मिक्स किया। ये Chocolate Syrup की रेसिपी अलहदा से आ, मैंने ये क्लिप जो है इसकी वीडियो अपलोड की हुई है, आप इसको सर्च कर सकते हैं, chocolate syrup by Kitchen Pantry. अच्छा, ये साथ ही मैं बता दूँ, ये हाफ कप मिल्क मैंने डाल दिया है इसके अंदर। अच्छा, chocolate syrup by Kitchen Pantry, इसको आप सर्च करें और आपको डिटेल रेसिपी मिल जाएगी। चले, अब ये जो स्लरी मैंने तैयार की है इसको मैं इस सॉस पैन के अंदर डाल दूँगी। ये मैं ज़रा तेज़ तेज़ जल्दी जल्दी से आपको बता रही हूँ। फ्लेम को ऑन किया और बिल्कुल स्लो कर दिया फ्लेम को, ज़ीरो फ्लेम पे इसको मैं कुक करूँगी। विस्क चलाते जाएंगे ताकि इसके अंदर लम्प्स ना बने। ये तकरीबन तीन से चार मिनट में ये गाढ़ा हो, हो जाएगा। और जब ये इस तरह से इसकी इसका कलर चेंज हो जाए और ये गाढ़ा हो जाए तो मैंने वन टीस्पून इसमें बटर ऐड कर दिया है और इसको भी मिक्स कर लिया। चलें, अब ये Chocolate Syrup जो है ये हो गया है तैयार। अब हम चलते हैं अपनी ब्राउनी की तरफ जो हमारा इंतज़ार कर रही है। ये थोड़ी कूल डाउन भी हो गई है और साथ ही मैंने Chocolate Syrup को भी दूसरे बोल में डालकर उसको भी थोड़ा सा कूल डाउन किया है, ठंडा किया है, ताकि मैं इसको ब्राउनी के ऊपर डाल सकूं।
चलिए अब ये सारा Chocolate Syrup जो है ये मैं इस ब्राउनी के ऊपर फैला दूँगी। अच्छे तरीके से इसको फैला देना है, साइड्स में भी चम्मच के साथ इसको मैं फैला रही हूँ ताकि सब तरफ आ जाए। अब ये मैंने एक फोक लिया और ये मैं अपनी तरफ से तो डिज़ाइनिंग ही कर रही हूँ। ये फजूल सा स्टेप है, अगर आप इसको स्किप भी कर देंगे तो कोई बात नहीं, ऐसे ही मैंने बस डिज़ाइनिंग कर दी थी फोक के साथ। चलें जी, अच्छा साइड से अब इसकी बारी आ गई है कटिंग की। ये देखिए इसको मैं नाइफ़ के साथ कट कर रही हूँ, इसकी सॉफ्टनेस चेक करें, एक मिनट में सारा कट हो गया है। और ब्राउनी है तो ऑब्वियसली इसको ब्राउनी के जितनी ही स्लाइसेस में कट करेंगे, स्क्वायर शेप दे लेंगे इसको। ये देखिए इसको मैंने सारी brownies कट कर ली और अब इसको थोड़ा सा मेकअप करते हैं। और ये मैंने चेरी लगा के और इसके ऊपर स्प्रिंकल्स डाल के तो ये मैंने इसको रेडी कर लिया है। स्प्रिंकल्स जो है वो ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें, मुझे तो ख़ुद बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। आपने इसको बनाना है और ये बहुत ही इंशाल्लाह मज़ेदार बनेगी। आप इसको बनाएं अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। मुझे फ़ीडबैक दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक आपस में जुड़ा रहे। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।